बात करते हैं गडपती बप्पा की गणेश शतुर्थी के मौके पर मुंबई के अलग-अलग हिस्तों में गणेश पांडाल लगाय जाने की परमपरा है मुंबई के गणेश गली में भगवान राम के मंदिर की तर्च पर गणेश पांडाल बनाया गया है तस्वीरे मुंबई के मशूर लालबा के गणेश गली के पांडाल की है इस बार पांडाल को राम मंदिर का रूप दिया गया है अयोध्या में बनने वाले भगवान राम के मंदिर के तर्स पर इस पांडाल को तयार किया गया है यानि इस बार गणेश कली के राजा राम आवतार में दिखेंगे इस बार राम मंदिर बनाया गया है भले ही अयोध्या के राम मंदिर का मामला अब भी सुप्रिम कोर्ट में है लेकिन गणेश कली में यहाँ पर राम मंदिर लगभग बन कर तयार हो चुका है आप देखिए किस तरह की कलाकृति का उपयोग किया गया है राम मंदिर को बनाने में राम मंदिर के अगर पीलर्स की बात करें तो इस पीलर्स में अलग-अलग किस्म की नकासी वो देखी जा रहे इसके अलामा दिवारों पर अलग-अलग तरह के भगवानों की जो मूर्ति है वो यहाँ पर लगी हुई यानि कि भव्य राम मंदिर का निर्माड जो है वो मुंबई में किया गया है हर तरफ जहां पे नजर जाएगी वहां पे सिर्फ और सिर्फ भगवान राम लक्षमड और माता सीता नजर आएगी देखिए किस तरह का यहां पे तस्वीरे किस तरह की लगाई गई हैं वो हम दिखा रहे हैं इस वक्त यह सामने जो आप तस्वीर इस समय देख रहे हैं अग और हनुमान जी संजीवनी लेकर पहुचे हैं इसके अलावा वन में राम, सीता और लक्षमड ये तमाम तस्वीरे जो हैं वो यहाँ पर दिखाएगे यानि कि राम भक्त जो भी यहाँ पर पहुचेंगे वे खासा इस मंदिर को देखकर और यहाँ पर भगवान राम के तमाम जो चित्र हैं वो यहाँ देखकर काफी उन्हें खुशी होगी राम मंदिर के पांडाल को तयार करने के लिए सत्तर मजदूर पिछले 45 दिनों से दिन रात काम कर रहे हैं पांडाल को बनाने में करीब 45 लाग का खर्च आया है इस बार पांडाल को राम मंदिर के रूप में न केवल गढ़ा गया है वलकि गणेश की प्रतिमा भी भगवान राम के रूप में होगी और सत्तर मोग मजदूर काम कर रहे हैं और उसका अंदजा खर्चा 25 लाग रुपता है मंदिर को बनाने में उन सभी बारिक बातों का खयाल रखा गया है जिनका संबंद भगवान राम और उनके जीवन काल से रहा है पांडाल में बने बिलस को खास तोर पर तयार किया गया है बिलस पर जबरदस्त नकाशी की गई है साथी भगवान राम माता सीता और लक्षमट से जोड़ी तस्वीरें भी लगाई गई है इस बार जो राम के भक्त हैं उन्हें काफी सुकून मिलेगा क्योंकि भले ही आज तक उन्होंने राम मंदिर का नाम सुना होगा लेकिन गणेश गली पहुँचकर उन्हें वास्तों में राम मंदिर का नजारा देखने को मिलेगा और यही वज़ा है कि इस राम मंदीर को लेकर लोगों में उत्सुकता भी देखी जा रही है